दोस्तों, अगर आपका फेसबुक अकाउंट आपके फ़ोन में लॉग्ड इन है और आपको ऐसा लग रहा है कि शायद किसी ने आपके फेसबुक अकाउंट को हैक कर लिया है, आपको ऐसा डाउट है कि कोई और भी है जो आपके फेसबुक अकाउंट को एक्सेस कर रहा है, तो आज की इस वीडियो में जो सीक्रेट सेटिंग मैं आपको बताने वाला हूं उसके थ्रू आप अपना डाउट दूर कर सकते हैं और अगर आपका अकाउंट हैक होगा तो उसे आप रिकवर कर सकते हैं, हैकर का एक्सेस रिमूव कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, ये कमाल का फीचर आपको फेसबुक पर मिलता है जिसे आप तब यूज़ कर सकते हैं जब आपको ऐसा डाउट हो कि आपका अकाउंट हैक हो गया है। यही नहीं, अगर वाकई में हैक हुआ है तो इस फीचर की हेल्प से आप वापस अपने फेसबुक अकाउंट को रिकवर भी कर सकते हैं। तो कौन से दोस्तों फेसबुक की ये कमाल की यूज़फुल सेटिंग और कैसे आप इसका यूज़ कर सकते हैं, चलिए इस वीडियो में जानते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रमेश सिंह और स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Rmslivelearning में। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, अगर आप अपनी फेसबुक एप्लीकेशन में लॉगिन है तो इस तरह से आपको फेसबुक ऐप ओपन करके टॉप राइट कॉर्नर में ये थ्री लाइंस पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही फेसबुक का मेन्यू पेज ओपन हो जाएगा। तो गाइज यहाँ पर आपको बॉटम साइड पे आना है और सेटिंग्स एंड प्राइवेसी ऑप्शन पर क्लिक करके सेटिंग्स ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद फेसबुक की सेटिंग्स पेज में आपको टॉप साइड में ही अकाउंट सेक्शन में पासवर्ड एंड सिक्योरिटी के इस ऑप्शन पर क्लिक करना है और password and security settings page में आपको स्क्रॉल करके बॉटम साइड में आना है। बॉटम साइड में आप if you think that your account has been hacked का ये ऑप्शन देख सकते हैं। इस ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही नेक्स्ट इंटरफेस में आपके डाउट से रिलेटेड कुछ क्वेरीज आपके सामने आएंगी। तो गाइज इनमें से आपको अपने डाउट से रिलेटेड किसी एक ऑप्शन को सेलेक्ट करना है। जैसे कि अगर आपको अपने फेसबुक अकाउंट पर कुछ ऐसी पोस्ट, मैसेज और इवेंट्स मिलते हैं जिन्हें आपने शेयर नहीं किए हैं, तो यहाँ पर आपको I have found a post, message और events that I didn't create के इस ऑप्शन को सेलेक्ट करना है। अगर आपको लगता है कि आपकी परमिशन के बिना किसी ने आपके फेसबुक अकाउंट को ओपन कर लिया है, तो यहाँ पर आपको someone else got into my account without my permission के इस ऑप्शन को सेलेक्ट करना है। या फिर फेसबुक पर आपको कोई ऐसा अकाउंट मिलता है जिसमें आपका प्रोफाइल नेम और प्रोफाइल फ़ोटो का यूज़ किया गया है, तो यहाँ पर आपको ये थर्ड वाला option I found an account which uses my name और फोटोज़ को सेलेक्ट करना है। और अगर आपको लगता है कि जो भी आपकी पर्सनल इन्फॉर्मेशन थी जिन्हें आपने प्राइवेट किया हुआ था उन्हें पब्लिकली कोई भी यूज़र देख रहा है, तो यहाँ पर आपको ये सेकंड लास्ट वाला option people can see things that I thought were private को सेलेक्ट करना है। तो दोस्तों, इनमें से अगर आपको कोई डाउट है तो उसे आपको सेलेक्ट करना है, अदरवाइज आपके अकॉर्डिंग कोई सही रीज़न यहाँ पर नहीं है तो यहाँ पर आपको last option I can't see the right option in this list को सेलेक्ट करना है और बॉटम साइड में कंटिन्यू ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद नेक्स्ट इंटरफेस में आपके फेसबुक अकाउंट को सिक्योर करने के बारे में पूछा जाएगा तो यहाँ पर आपको गेट स्टार्टेड के इस ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद ये प्रोसेसिंग स्टार्ट हो जाएगी और आपकी पर्सनल इन्फॉर्मेशन जैसे कि profile name, phone number, email ID, user name, birth date और पेमेंट मेथड के साथ साथ आपकी हर एक फेसबुक एक्टिविटी यहाँ पर रिव्यू होना स्टार्ट हो जाएगी। और अगर आपके फेसबुक अकाउंट को हैक किया गया होगा, रिसेंटली कोई भी चेंजेस उसमें किया गया होगा तो ये रिव्यू कंप्लीट होते ही उसकी जानकारी आपके सामने आ जाएगी। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, जो भी रिसेंटली चेंजेस आपके फेसबुक अकाउंट पर हुए होंगे उन्हें आप इस लिस्ट में चेक कर सकते हैं। अब अगर मान लीजिए इन चेंजेस में से आपने अपना ईमेल एड्रेस चेंज नहीं किया है, ये किसी और ने किया है, इनमें से कोई भी एक एक्टिविटी अगर आपको लगता है कि आपकी नहीं है तो यहाँ पर आपको कंटिन्यू ऑप्शन पर क्लिक करना है और क्लिक करते ही नेक्स्ट इंटरफेस में आपके सामने पासवर्ड चेंज करने का ऑप्शन आ जाएगा। तो गाइज यहाँ पर आपको अपना पासवर्ड चेंज कर लेना है। इसके लिए यहाँ पर आपको करंट की फील्ड में इस तरह से अपना करंट पासवर्ड एंटर करना है और इसके बाद न्यू फील्ड में आपको अपना नया पासवर्ड एंटर करना है और same password retype new field में आपको एंटर कर लेना है। इस तरह से स्ट्रॉन्ग पासवर्ड आपको दोनों ही फील्ड्स में एंटर करना है और कंटिन्यू ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपके अकाउंट पर हुए चेंजेस को रिव्यू करने के ऑप्शंस आपके सामने आएंगे। तो गाइज जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर ईमेल एड्रेस रिव्यू करने के लिए कहा जा रहा है। तो यहाँ पर आपको उस ईमेल आईडी को सिलेक्ट करना है जो आपको लगता है कि उसे आपने अपने अकाउंट पर अपडेट नहीं किया है, ये किसी हैकर का काम हो सकता है। उस ईमेल आईडी को आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है और कंटिन्यू ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद नेक्स्ट इंटरफेस में आपके सामने उन सभी यूजर्स की एक लिस्ट आ जाएगी जिन्हें आपने अपने फेसबुक अकाउंट पर अपनी फ्रेंड लिस्ट में ऐड किया होगा और फॉलो किया होगा। इन सभी यूजर्स को आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। इनमें से किसी यूजर को अगर आपने ऐड नहीं किया है तो उसे आप सेलेक्ट करके रिमूव कर सकते हैं। अदरवाइज बॉटम साइड में कंटिन्यू ऑप्शन पर क्लिक कर दीजिए। इसके बाद नेक्स्ट इंटरफेस में आपकी फेसबुक पर शेयर्ड रिसेंटली पोस्ट आ जाएंगे। तो गाइज इन्हें आप यहाँ पर देख सकते हैं। इनमें से अगर आपकी कोई पोस्ट नहीं होगी तो उसे सिलेक्ट करके आप रिमूव कर सकते हैं। अदरवाइज यहाँ पर भी बॉटम साइड में कंटिन्यू ऑप्शन पर क्लिक कर दीजिए। इसके बाद नेक्स्ट इंटरफेस में अदर यूजर्स की पोस्ट पर किए गए आपके सभी कमेंट्स आ जाएंगे, तो इन्हें आप यहाँ पर रिव्यू कर सकते हैं। अगर सभी कमेंट्स आपके ही होंगे तो यहाँ पर भी आपको कंटिन्यू ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद रिव्यू प्रोसेस यहाँ पर फिनिश हो जाएगा और आपका फेसबुक अकाउंट सिक्योर हो जाएगा। अब आपको यहाँ पर finally go to news feed के इस ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो इस तरह से फ्रेंड्स अपने फेसबुक अकाउंट पर आप किसी भी तरह की सस्पिशियस एक्टिविटी को रिव्यू करके डिलीट कर सकते हैं, जैसे कि हमने इस रिव्यू प्रोसेस में अनऑथराइज ईमेल आईडी को रिमूव करके किया है। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही दोस्तों, मिलता हूं आपको नेक्स्ट वीडियो में किसी न्यू टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।